ड्रीम 11 पर परस्ट प्राइज जीतने के लिए आपको क्या करना होगा, क्या कुछ किया जाता है, जो भी परस्ट प्राइज जीतते तो वो क्या करते हैं, कौन सी ट्रिक यूज करते हैं, या वो मेनद करते हैं, या उनकी किस्मत से उनको यहाँ पर परस्ट प्राइज मिल जा तो आप यहाँ पर परस पराइज जीत चाते हैं लेकिन दो चीज इंपोर्टेंड है क्योंकि तोऱीशी मेंनत आपको करनी होगी और ट्रिक भी यूज आपको यहाँ पर करनी होगी तो इस दो चीज के सहर ही यहाँ पर आप परप indoor पराइज जीत सकते हैं या Dream11 hang हता है या कुछ भी कहते हैं लेकिन आपने देखा होगे कि आपके पास पास भी लोग एक एक करोड़ रुपे जीत रहे हैं, बहुत गरीब रखती भी यहाँ पर जीत रहा है, तो यहाँ पर उनके किसमत, और उनकी मेहत्प, और उनकी ट्रिक यहाँ पर यूज आ रही तो वो पिछ रिपोर्ट देखते हैं पिछ रिपोर्ट देखने का सई समय क्या है वो भी आज की वीडियो में बताने वाले क्योंकि पिछ रिपोर्ट आप देखते हैं तो आप सई समय पर नहीं देख पाते हैं क्योंकि किसी भी मेदान पर जब मेज होता है तो यहां पर आप तरीके से वहां पर पिछ बनाई जाती है जो टीम वहां पर खेलने वाले होती है उनको भी पता नहीं होता है कि आज हमें कौन सी पिछ पर खेलना होगा उनको भी नहीं पता है तो यह चीजे आपको कैसे पता करनी है आप पिछ रिपोर्ट देखते तो वह बिल्कुल गलत पि पर इंतिजार करना है क्योंकि टोस के वक्त जो पिछ्रिपोर्ट बताइस यह फिर जाती है जब टोस होता है तो आपको जो टोस होने पर जब Toos के बाद होता है उनको क्या प्रेटिन होता है Nous को पूचा जाता है कि क्या क्या है क्या involved kे सुन और पर में यहाँ पर अप già केUh parenting लेता है तो इसका मतलब है बेटिंग पिच यहां पर यूज होने वाली है चार पांच पिचों में अलग लग पिच होती है जब कोई केप्टिन यहां पर बेटिंग ले लेता है तो आपको कंफरम हो जाना है कि बेटिंग पिच पर यहां पर जो है मेज होने वाला है उसी की आप पिछ रिपोर्ट उस तमें देख सकते हैं जब आपको टोस के समय वो सब पता लगता है तो यहां पर टोस होने के बाद यदि कोई बोलिंग पिछ लेता है तो आप बोलिंग पिछ के इसाब से ही यहां पर जो अपनी टीम बनाएं क्योंकि कैप्टिन को उस समय पता लग यहां बनाए यहां पर पिछ बिलकुल सपार्ट होने वाली है तो जो है इसकोर बहुत ज़्यादा यहां पर मिल सकता है तो यहाँ पर बड़े score को रोखने के लिए, जो है, spinbolar का यूजि किया जाता है, pastbolar यहाँ पर बड़े score को नहीं रोख पाते हैं, तो pastbolar को आपको avoid करना है, spinbolar को यहाँ पर आपको select करना है, जब भी आप team बनाए तो आपको percentage का ज़रूर दियान रखना है, क्योंकि percentage के हि सबस़े आप यहां पर टीम बिल्कोल भी नहीं बनाए आपको यह देखना है कि कौन सा बल्लेबाज पिछले चार-पाँच में वो जरूर में चल रहा है वह जरूर आपको को देखना है क्योंकि फोण UFC आर्ण het की खेलने में बहुत ज्यादा सक्षम है लेकिन लोगों ने उसे कम ले रखाए यान की बहुत कम प्रस्टेज्ट वाढ़े लोगों ने उसे ले रखाए तो उसको आप यहाँ पर select जरूर किजएगा क्योंकि वह हमेशे हैं यहाँ पर अच्छा betting कर सकता है यहाँ बेटिंग बल्लेबाज को आपको लेना है क्योंकि यह आपके लिए बहुत जादे इंपोर्टेंट होते हैं उनकी बेटिंग आना बहुत जरूरी है क्योंकि उन बल्लेबाज की बेटिंग आ जाती है लेकिन यहां पर छे साथ लंबर पर जो भी बेटिंग करता है उनकी बेटिंग आना यहाँ पर confirm नहीं है तो आप यदि उनकी बेटिंग नहीं आती है तो आप वहीं हार जाते हैं आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है जब आप टोप तीन या चार बल्लेवाज यहाँ पर ले लेते हैं तो उनकी बेटिंग आना 100% लेकि उनकी बेटिंग तो जरूर आएगी और वो रन भी यहाँ पर बनाएगे ओलाउंडर सेक्शन पर भी आप पिछ के हिसाब से ही सलेट करें कि ओलाउंडर को लेना है या नहीं लेना है तो ओलाउंडर ले तो आप इस्पिन ओलाउंडर को जरूर ले क्योंकि इस्पिन ओलाउंडर आपके लिए बहतर हो सकता है और अच्छी फोर्म यहाँ पर दिख चैम बनाते हैं तो आपको दो स्हाइन चैप्टिंन जादा का स्वास क्वेश करें ताक आपकी टीम जीटने चानसे क्योंकि हर दम कभी भी टीम जीती है और जीए अर जीटे फीक्डिपाती केप्टिन आपके लिए परिफेक्ट होता है केप्टिन और वाइस केप्टिन भी उसी प्लेयर को बना है जो कि फॉर्म में हो अच्छा खेल पाता हो लेकिन उनका परसंटेज ज्यादा नहीं यह आपके पास आपने यहां पर देखिए सिकर दवने उनके बारा परसंट लोग कमना के बराबर हो जाते अब आपको क्या करना है क्या क्या रवायस केप्टिन बनाने के लिए आपको ऐसा प्लेयर देखने के लाप फे बाएंडा उच्छा फ्रski बिछलेगा लेकिन अच्छा क्यों पर सैपकर इसको आपच्ञों करते हैं तो आप यह जीतने के चांसे ब कि यहां पर वही जीत पाता है जिसका पसंटेज कैप्टिन और वाइस कैप्टिन में कम लोगों ने सलेट किया हो और यहां पर एक बहुतर टीम भी उनने बनाई हो यदि आप एक बहुतर टीम बनाते हैं और इन बातों को फोलो करते हैं तो आपके जीतने के चांसे साथ-स-सायवन में जीतना है तो कैप्टिन और वाइस कैप्टिन ही आपके लिए बहतर होने चाहिए वरिन आप यहां पर नहीं जीत पाएंगे क्योंकि यहां पर जीटने के लिए जिए